नमस्कार दोस्तों इंडियन्स वेज किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं नवरत्रवर्थ स्पेशल स्टब्ध हरी मिर्च कुट्टू पकोड़ा जिसके लिए हमें अवशकता होगी यह हमने 200 ग्राम कुट्टो का आटा लिया है और यह हमने 500 ग्राम में भी चल्यूस होती है इनको मैने धोलिया है दो लिया दो करके अच्छा इसमे रख लिया इनका जिसके लिया है और रहें जान अलू लिया है और मैंने 500 ग्राम और बॉयल डालू है यह और 18-10 गडि पता है दो चमद दूलियन ऑन वरत के बना रहें तो भीकोड़ के यह म इना रोस्ट करेंगें को कर्सक्राइब दुष्ट उच्छ जो मिर्चि लिया कुछा है थोड़ी सी हमें अधा चम्मिच मेंगें ए फ्रीट राइब लाल मिर्ची ली यह तोड़ी सी हमें लाल मिर्ची लिया है यह मैंने घर पर जाएब तयार की है एक टेवल स्पून में मसाला तयार करने के लिए वागी घीट में त्यायाँ ने आप लेके टाले सकते हैं जो पोडीए यू अउपक Lisa करेंगे मंने की मारी हमें पानी चाहिए चाहिए आप मात बनाने के लिए न के अलूथ करेंगे हमारे आलू जो हैं अच्छे से मैश हो गए हैं अब हम गैस ओन करेंगे अब हम इसमें हम अब अब टेबल स्पून घी डालेंगे हमारी मसाला भूनने के लिए जैसी हमारे घी गरम होगा हम इसमेंगे जीरा डालेंगे जब तक हमारे गी गरम होता है हम इनको चॉब कर लेते हैं यह देखिए यह हम मसाले में डालेंगे हमारा गी गरम हो गया है अब हम इसमे यह जीरा एड़ करेंगे यह देखिए अब हम यह जो हमने कड़ी पत्ता लिया था यह जो हमने मुंफली के दाने लिये थे उनको हमने ऐसे पीस लिया है थोड़ा मोटा मोटा अब हम इसको कड़ी पत्ता डालने के बार इसमें इसको डालेंगे थोड़ा सा इसको बूनेंगे प्लेन हम हाई रखेंगे यह देखिए हम इसमें हाफ टीबल स्पून घी ओर डालेंगे क्योंकि हमारा सुखा सुखा लग रहा है काफी इसको थोड़ा ब्राउन होले तक पकाएंगे इसको थोड़ा मोटा मोटा पीसेंगे मुंफली के दानों को इसको हम लगाता चलाते हुए भूलेंगे देखिए हमारे ही ब्राउन होने लग्या है जैसे इसका कलर चेंज होगा थोड़ा से ब्राउन होगा हम इसमें हमारा मसाले अड़ करेंगे यह देखिए रेड़ मिल्ची यह जो हमने अध्रक यह धरने आप देड़े डालेंगे प्लेम हम बिल्कुल कम रखेंगे अब हमारी जो प्रेटो हम लिए तर इंटो डालेंगे हम इसकोप्षे से समगें है यह ब्रीन चिलि डालेंगे और यह अधा दन्या डालेंगे अधा अधा भचा लेंगे यह हम जो आटा प्यार गरेंगे यह यह आटा प्यार गरेंगें यम्र्त्षी में चीकन भी दालेंगे। एक चमच अमचूर भी एड़ करेंगे तो तरह सब्सक्राइब हैंरे गमाद़ द्यूप्सुने टीमादर यूज़ रहे हैं इसलिए हम बैङ रिखेत। तरह एक चमच अमचूर अमचूर दालता हैं अब जो तक हमारा मसाला भून रहा है हम ये पनीर काट लिया है जब ये मसाला हमारा भून के त्यार हो जाएगा तब हम इसमे ये पनीर एड करेंगे मसाला हम दो मिनिट तक भूनेंगे अब हम इसने ये जो हमने पनीर लिया था ये अड़ करेंगे इसको मिक्स करेंगे पनीर डाले के पज़ंगे इसको सिरफ 2 मिनट और भूनें चाहें के वज़ंगे आप जब नहीं ज़साने जिआए ज़आप है ये बहुँ अबग दी तक हमारा मसाला निख़त थटे को ज़्यातर थिर तक हमारा मसाला ये ठाल एक तब तक हम जो है यह आटा त्यार कर लेते हैं पकोड़े के लिए इसको हम एक बावल में निकाल लेंगे यह देखे अब हम इसमें यह धनिया पत्ती डालेंगे और हम अपने स्वादिके नुसर नमक डालेंगे यह नमक डाल दिया मैंने इसमें अब इसको पानी डाले के अच्छे से मिक्स करेंगे आप कि ऐसे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हूँ हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इस में गांठे नहीं करने इसलिए हम इसको लगाता चलाते हुए देखिए हम इसको बहुत ज्यादा पतला भी नहीं करेंगे ना यह ज्यादा रखेंगे बसके हमारा मिर्ची पे चट जाएं कि यह देखिए हम इसको ज्यादा पतला नहीं करेंगे इतना यह देखिए इस तरह का हमाटा त्यार करेंगे हवा अपनी गैस ओन करेंगे जब तक घी गरम होता है इसको अमने दस मिनट के लिए रख दिया है इसको हम ढ़क देंगे और मसाला भी हमारा थंडा हो गया है ज्यादा थंडा नहीं कर रहा है बस इतना कि हम इसे हाथ से छू सके अब तब तक अपनी मिल्ची को कट कर रहते हैं यह देखिए इस तरीके से हम अपनी मिर्ची को कट कर लेंगे उर यह हिस्से हम बाहर निकाल देंगे जो यह हमारे बीज है इनको हम बाहर निकाल देंगे ज़ो मसाला भरने के लिए त्यार करेंगे अपनी तरीके से हम अपने सारी मिर्चे लें अचाहें, अगर चाहे तो आप मसाले में भी अड़ कर सकते हैं तरहले नहीं हैं नहीं दाली है अगर आप इसको एड़ करेंगे तो आपको चिली अगर भी घोला हैं विए गोल के रखा हैं मैं उसमें इसको डालूँगी इसको मैं बिल्कुल बारी-पारी कट कर लोगी आप चाहें तो इसको मिक्सी में पीस भी सकते हैं यह देखिए 10 मिनिट हो गई हैं अमारा आटा जो है अच्छे से त्यार हो गया है यह देखिए पानी ही ना च।य जाते हैं थोड़ा थिक हो गया पाले से तो अपसे बस चरऄ उर सा पानी और भी आ आले ना, जबाल ने छो जाते हैं लमारे अदर की सेटियूदिया मिर्चे काई, विलिशाय ने जश्recht सीना लड़ भीर मिर्चे काई, शमें आदे मद्युद। और लोएं को आदकी होलें हमें हरने कर सकते हुआ। मिर्ची में मसाला भरेंगे यह देखिए इस तरीके से इसको खोल करके हम इसमें यह मसाला भरेंगे मिर्ची में मसाले को अच्छे से भर लिया है अब हम इसको अच्छे से एक बार फेटेंगे यह देखिए हम इसे मिर्ची को उठाएंगे और इसमें अच्छे से डिप करेंगे आफ इसे डालेंगे इसमें अच्छे से डाले में आफ दो अच्छे से अच्छे डाले लिग अच्छे डाले लिवन बापलीज। कि वीडियम प्लिन पे जाओं मुले पर पकाएंगे रखी इंगर कालर आने लगए हैं कि रसी होने वाला है दो मिनट पे यह हमारे ब्राउन हो चुके हैं आप हम इंको निकाल लेंगे बड़े ही ध्याम से हम इंको निकालेंगे यह खाने में बहुत पुर्मुरी लगते हैं बहुत टेस्टी लगते हैं यह देखिए दोस्तों हमारे ग्रीन चिली स्टफ्ट पकोड़ी रेड़ी हैं यह नवरत्रवर्थ स्पेशल है अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए ताकि मैं और अच्छी ची वीडियो आप तक लेके आती रहूं तब तक के लिए धन्यवाद